क्या आपने निम्नलिखित प्रक्रियाओं को और उनमें आए बदलावों को देखा है? बर्फ अपने ठोस स्थिति से पानी अर्थात द्रव की स्थिति में परिवर्तित होता है। दूध से दही बनता है। हम इन पदार्थों की रचना और उनमें आए परिवर्तन के प्रकार के बारे में क्या कह सकते हैं? रचना के बारे में देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं है, लेकिन रासायनिक परिवर्तन में हमें बदलाव दिख रहा है। परिवर्तन किस प्रकार के हुए हैं, अगर इसके बारे में विचार किया जाए तो हम देख सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन में यह अस्थायी है और रासायनिक परिवर्तनों में यह स्थायी स्वरूप के परिवर्तन हैं। स्थायी परिवर्तन के बाद बनने वाले पदार्थ को यौगिक कहते हैं, क्योंकि इन्हें मूल पदार्थों में लाना असंभव होता है। किस प्रकार की अभिक्रिया हुई है, अगर इसके बारे में देखें तो हम पाएंगे कि भौतिक परिवर्तन प्रतिवर्ती है और यहां किसी भी प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है। वहीं दूसरी ओर रासायनिक परिवर्तनों में जो अभिक्रियाएं हुई हैं वे अपरिवर्तनीय हैं। और हम ये भी देख सकते हैं कि कहीं-कहीं इन दो पदार्थों में रासायनिक अभिक्रियाएं भी हुई हैं। इस प्रकार हमने जाना कि रासायनिक अभिक्रिया में कुछ पदार्थ बंधों को तोड़कर अथवा कुछ नए बंधों को जोड़कर अपने आप को एक संपूर्ण नए पदार्थ में ढाल लेते हैं। विशेष बात यह है कि इन पदार्थों में मुख्य पदार्थ से भिन्न गुणधर्म पाए जाते हैं। उदाहरण के लिए कोयले को जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तब कार्बन क्लोराइड तैयार होता है। इस अभिक्रिया में हवा में मौजूद कार्बन और ऑक्सीजन अभिकारक हैं और कार्बन डाइऑक्साइड उत्पाद है। रासायनिक अभिक्रिया का प्रस्तुतिकरण। रासायनिक अभिक्रिया को शब्दों के माध्यम से दर्शाया जा सकता है, जिसे शब्दों का समीकरण कहा जाता है। उदाहरण के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड अधिक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इन्हें मिलाकर निर्माण हुआ सोडियम क्लोराइड अधिक पानी। रासायनिक सूत्रों के सहायता से शब्दों के समीकरणों को लघुरूप में लिख पाना संभव है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का आयनिक बंध टूटता है और उनसे रासायनिक अभिक्रिया के दौरान सोडियम क्लोराइड और पानी उत्पाद के रूप में मिलता है।
अगर हमने इन अभिक्रियाओं में लिटमस पेपर डाला तो हम पाएंगे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड यह क्षारीय है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यह अम्लीय है और सोडियम क्लोराइड और पानी ये दोनों उदासीन हैं। इससे यह सिद्ध होता है कि इस अभिक्रिया में ऐसे उत्पादों की निर्मित हुई है जिसमें अभिकारकों से भिन्न गुणधर्म हैं। क्या आपको याद है रासायनिक सूत्रों को किस प्रकार लिखा जाता है?